Hello guys, so today we are going to discuss about Right to Education Act 2009, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009। जैसा कि हमने पहले भी शॉर्ट्स वीडियोस के अंदर डिस्कस किया है right to education act 2009 को, लेकिन यह बहुत बड़ा और इम्पॉर्टेंट टॉपिक है हर टीचिंग एग्जाम के पर्सपेक्टिव से, तो इसको शॉर्ट्स वीडियोस के अंदर कवर नहीं किया जा सकता। तो अभी फुल वीडियो के अंदर इसको डिस्कस करने वाले हैं हम लोग। कम से कम समय के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन को यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो अभी स्टार्ट करते हैं right to education act 2009 के बारे में। 4 अगस्त 2009, 4 अगस्त 2009 को इसे लोकसभा के द्वारा पारित किया गया था। उसके बाद बात की जाए अगर भारतीय संसद की, तो भारतीय संसद के अंदर इसको 26 अगस्त 2009 को इसे भारतीय संसद के द्वारा पारित किया गया। अब बात की जाए कि यह लागू कब किया गया, 4 अगस्त को इसे लोकसभा के द्वारा पारित किया गया तथा 26 अगस्त को इसे भारतीय संसद के द्वारा पारित किया गया, लेकिन लागू यह अभी यहाँ पर नहीं हुआ। लागू किया गया इसे 1 अप्रैल 2010। 1 अप्रैल 2010 को इसे संपूर्ण भारतवर्ष के अंदर लागू कर दिया गया, लेकिन जम्मू एंड कश्मीर को छोड़कर। जम्मू एंड कश्मीर में यह लागू नहीं हुआ क्योंकि वहाँ पर कुछ विशेष अधिकार जम्मू एंड कश्मीर को मिले हुए थे उस टाइम पर। वह भारत का एक मुख्य राज्य नहीं था, उसको विशेष राज्य का दर्जा प्रदान था, तो इसलिए जम्मू एंड कश्मीर में यह लागू नहीं हुआ। बाकी के सभी राज्यों तथा केंद्र शासित प्रदेश में इसको लागू कर दिया गया था। अभी डिस्कस करते हैं कि ये फोर्स किसके ऊपर करता है। यह फोर्स करता है 6 से 14 साल के बच्चों को फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन देने के ऊपर। फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन दी जा सके 6 से 14 साल के सभी बच्चों के लिए। अब एजुकेशन फ्री किस तरह से होगी? सभी सरकारी विद्यालयों के अंदर 6 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए, यानी कि 8th class तक के लिए कोई फीस नहीं ली जाती है। और कंपलसरी कैसे हुई? सभी सरकारी विद्यालयों के अंदर 8th class तक किसी भी बच्चे को फेल नहीं किया जा सकता, यह प्रावधान करता है RTE 2009। अगर बात की जाए डिसेबल चाइल्ड की, तो डिसेबल चाइल्ड के लिए यह प्रावधान किया गया है 6 से 18 साल तक के लिए। जहां पर एक नॉर्मल चाइल्ड को RTE ने अधिकार दिए हैं 6 से 14 साल की फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन के लिए, वहीं एक डिसेबल चाइल्ड को RTE ने अधिकार दिए हैं 6 से 18 साल तक के लिए। अगर बात की जाए स्टूडेंट टीचर रेशियो की, तो 30 स्टूडेंट्स पे एक टीचर होना आवश्यक है, ऐसा कहता है हमारा RTE। अगर 30 से ज़्यादा स्टूडेंट होते हैं 60 तक तो यहाँ पर 2 टीचर्स होंगे। अगर 60 से ज़्यादा स्टूडेंट होते हैं 90 तक तो 3 टीचर्स होंगे। और अगर 90 से ज़्यादा स्टूडेंट होते हैं 120 तक तो यहाँ पर 4 टीचर्स होंगे। अगर 120 से भी ज़्यादा स्टूडेंट होते हैं 150 तक तो 5 टीचर्स प्लस 1 एक हेड मास्टर होना ज़रूरी है। यह प्रावधान किया गया है RTE के द्वारा। RTE ने वर्किंग डेज सेट किए हुए हैं कि एक टीचर को 45 घंटे एक हफ्ते के अंदर देने ज़रूरी है। 1 वीक के अंदर एक टीचर इतना समय देगा बच्चों को पढ़ाने के लिए, प्लस अपने प्लानिंग का टाइम भी उसमें मिलाया गया है। यानी कि एक टीचर को लेसन प्लान जो बनाने होते हैं, प्लानिंग का टाइम प्लस लर्निंग वाला टाइम, जो जिस टाइम पर वो बच्चों को पढ़ाएगा वो टाइम भी इसके अंदर इंक्लूड किया गया है। अब बच्चों के लिए जो सेट किया गया है टाइम, प्राइमरी लेवल पर 200 डेज फर्स्ट टू फिफ्थ क्लास के लिए, फर्स्ट टू फिफ्थ क्लास के लिए ये सेट किया गया है कि एक साल के अंदर 200 डेज एक बच्चे को पढ़ानी ज़रूरी है। एक साल के अंदर होते हैं 365 दिन, लेकिन उसमें संडे की छुट्टी प्लस नेशनल हॉलीडेज जो होते हैं, प्लस रिलीजियस हॉलीडेज होते हैं, प्लस विंटर वेकेशन होती है, प्लस समर वेकेशन होती है। इन सबको हटाने के बाद मिनिमम 200 दिन बच्चे के वर्किंग डेज होने चाहिए, यानी कि स्टडी वाले दिन होने चाहिए फर्स्ट टू फिफ्थ के लिए। 220 डेज जो सेट किए गए हैं वो किए गए हैं 6 टू 8 क्लास के लिए, यानी कि छठी से 8वीं तक के बच्चों के लिए 220 दिन एक साल के अंदर सेट किए गए हैं कि स्टडी होनी चाहिए। अभी बात करते हैं एक साल के अंदर कितने घंटे सिलेक्ट किए गए हैं। यहाँ पर 200 डेज सेट किए गए हैं। आवर्स की बात करें तो 800 आवर्स सेट किए गए हैं एक साल के अंदर प्राइमरी क्लासेस के लिए, और जो 220 डेज सेट किए गए थे 6 टू 8 क्लास के लिए, इनके लिए सेट किया गया है 1000 आवर्स एक साल के अंदर बच्चों के वर्किंग आवर्स होने चाहिए कि इतना टाइम बच्चा सीख रहा है। अभी आगे डिस्कस करते हैं कि जो दायरा तय किया गया है, 1 किलोमीटर दूरी का जो दायरा तय किया गया है वो है प्राइमरी क्लासेस के लिए। अब उसके बाद आगे बात करते हैं 3 किलोमीटर दूरी का जो दायरा तय किया गया है वो है सेकेंडरी स्कूल्स के लिए कि इतनी दूरी पर यह विद्यालय होने आवश्यक है, क्योंकि इससे दूर ना तो एक बच्चा सेफ फील करेगा और ना ही उसके पेरेंट्स उसको भेजेंगे।
तो यही प्रावधान किए गए हैं RTE के अंदर। इसके अलावा RTE ने जो प्रावधान किए हैं वो है ये कि एक पेरेंट की क्या ड्यूटी बनती है। एक पेरेंट्स की ड्यूटी बनती है कि गवर्नमेंट तो फैसिलिटी दे रही है, लेकिन वो अपने बच्चे का नामांकन करवाए, विद्यालय के अंदर उसको एनरोल करवाए। इसके अलावा और क्या कहता है RTE? RTE ने सभी प्राइवेट स्कूल्स के अंदर 25% तक आरक्षण किया हुआ है गरीब बच्चों के लिए। EWS के माध्यम से गरीब बच्चे भी अच्छे प्राइवेट स्कूल्स के अंदर दाखिला ले सकते हैं। उसकी फीस जो है गवर्नमेंट के द्वारा ही पे की जाती है। यह प्रावधान भी RTE ने किया है। इसके अलावा क्या प्रावधान किया गया RTE में? जो एजुकेशन थी वो 45वें अनुच्छेद के अंदर आती थी, लेकिन RTE ने प्रावधान किया, 86वां संविधान संशोधन किया गया तथा एजुकेशन को आर्टिकल 21A के अंदर लाकर शामिल कर दिया RTE education act 2009 ने। शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 यहाँ पर संपूर्ण होता है। जानकारी पसंद आई हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।